हुई माँ।
अबे देख के बे गिरेगी। खुल जा सिम सिम।
ज्यादा सियाणी नहीं बनने का समझा, इधर ही गाड़ दूंगी समझी।
आज एक एक करके सब बदला लेने वाला हूं मैं। Are you ready for the surprise?
हम तो फकीर औरत हैं, झोला लेके चल पड़ेंगे।
दोस्तों आज मैं अपनी बहन को दुनिया के सबसे बड़े मॉल में घुमाने ले जा रहा हूँ। क्या तू रेडी है बहन धमाके के लिए?
हाँ भाई, देखना मैं कैसे सज धज के निकली हूँ।
हाँ रे, मस्त मस्त हीरो के माफिक लड़के आते हैं उधर। चलो चलते हैं फिर।
अबे कैब किधर है यार?
अबे कैब अलाउड ही नहीं है उधर, बहुत महंगी महंगी गाड़ियां चलती है उधर। बस रुक, तुझे दिखाता हूँ थोड़ी देर में।
कब आएंगी यार तुम्हारी लग्जरी गाड़ी, तब से खड़े हैं इधर।
Are you ready for the surprise? Ding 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 ding. चल चल बहन जल्दी चढ़, जल्दी चढ़, निकल जाएगी गाड़ी। यही है हमारी लग्जरी गाड़ी। अबे बहन जादू देखेगी जादू।
कौन सा?
खुल जा सिम सिम। ये लड़की देख के हाँ कभी कभी वो डोर अपने आप खुल जाती है, बह जाएगी उस तरफ से।
हुई माँ।
अबे देख के बे गिरेगी। इधर मैं ऐसी की हवा खाने में मस्त था, उधर अपनी बहन ऐसे झूल रही थी जैसे दारू पी के आई हो। रक्षाबंधन के दिन जो मेरे साथ बर्ताव की थी ना इस लड़की ने, आज एक एक करके सब बदला लेने वाला हूँ मैं। फाइनली हम मॉल पहुंच जाते हैं।
कहाँ है शॉपिंग मॉल? अबे बताना कहाँ है?
अबे दिखाता है ना, आगे तो चल। ये रहा दुनिया का सबसे बड़ा शॉपिंग मॉल। क्यों अच्छा लगा ना?
भागना यार, यहाँ बस मुझे अंकल आंटी लोग दिख रहे हैं, एक भी हैंडसम लड़का नहीं दिख रहा।
अबे लड़कों को मत देख, नीचे रोड में गड्ढे देख, अगर इसमें गिर गई ना तो पूरी दुनिया तेरी वीडियो लेने आएंगे।
आई मैं आपका वीडियो बनाऊं क्या? क्या? वीडियो बनाऊंगी तो सामान फ्री में दोगे?
चल चल पूरे निकल।
दोस्तों हमारी बहन को देख के ऐसा लग रहा है ये अंकल के सामान चुराने के फिराक में लग रही है।
भैया मुझे ये सारे तकिया दे दो यार।
ओ मैडम पहले पैसे तो निकालो।
क्या पैसे लगेंगे? अरे पैसे मांग रहा है यार गरीब लोग।
चलो बहन को असली मजा चखाने का टाइम आ गया। आज इससे गधा मजदूरी करवाऊंगा मैं। ये है hadapsar की सबसे बड़ी भाजी मंडी और आज हमारी बहन घर के लिए सब्जियां खरीदेगी और खुद ही कंधे पे उठा के लेगी।
रुक जा बेटा, सिर्फ करेला और कद्दू लेके चलूंगी, खाना बैठ के। ओ आई फूलगोभी कैसे दिए?
बीस रुपया बेटी।
बीस रुपया एक किलो?
आधा किलो बीस रुपया।
ओ इसका मतलब एक किलो पचास रुपए।
हाँ, कितनी समझदार है रे तू।
आई बहुत महंगा दे रहे हो यार।
अरे बेटी पूरा फ्रेश माल है, एक भी कीड़ा नहीं दिखेगा।
अच्छा एक काम करो ना, थोड़े कीड़े अंदर डाल दो और आधे रेट में दे दो ना।
फिर ये ले, एक से एक कीड़े मिलेंगे इसमें, देख लो।
हाँ बट बहुत छोटा है कीड़ा।
और बड़ा चाहिए तुमको? ये लो फिर, इसके अंदर हमने सांप डाला हुआ है।
अरे बाप रे, इसे पैक कर दीजिए ना।
ये पत्ता गोभी भी ले ले, इसमें भी बड़े बड़े कीड़े मिलेंगे।
नहीं आई, मेरा भाई पत्ता गोभी नहीं खाता है ना। भैया ये बैंगन कितने में दिए?
चालीस रुपया किलो मैडम।
चालीस रुपए? बहुत महंगा है भैया, वो अंकल तो उधर बीस में दे रहे हैं।
क्या बात कर रहे हो मैडम, वो तो मेरे पापा है, वो हमारा ही दुकान है, वहाँ भी चालीस में ही बेच रहे हैं।
अरे बाप रे, पचका हो गया।
ओ आई ये सब्जी कैसे दिए?
दो किलो बीस रुपए।
बीस रुपए? क्या है, थोड़ा कम करो ना, मुझे दस रुपए में एक किलो दो ना।
ठीक है बेटा ले ले।
अरे आई ये एक भिंडी फ्री में ले लूं क्या?
ज्यादा सियाणी नहीं बनने का समझा,
इधर ही गाड़ दूंगी समझी, बहुत खतरनाक हूं मैं। चल निकल। भैया ये नींबू कैसे दिए?
दस में छह मैडम।
एक दो तीन, एक दो तीन,
अबे ये चोरनी कभी नहीं सुधरेगी।
हो गए छह नींबू। चल भाई जल्दी निकल।
अबे नींबू चोर कहीं की।
भैया ये ऑरेंज मीठे हैं क्या, चखाओ जरा।
लो मैडम।
ये ये तो बहुत खट्टे हैं भैया, एक काम करो दूसरा वाला हिस्सा भी मुझे ही दे दो, फेंकना मत। और हाँ भैया ये एक ऑरेंज मैं लेके जा रही हूँ, रिसर्च करूंगी इस पे, पता करना पड़ेगा क्यों आजकल ऑरेंज खट्टे आ रहे हैं।
अरे बहन एक काम कर, इसमें हाथ डाल देख, गुदगुदी होगी।
हाँ चल चल, बड़ा आया। हम तो फकीर औरत हैं, झोला लेके चल पड़ेंगे।
चलो दोस्तों बहुत काम करा लिया इसे, अब कुछ खिला देते हैं बेचारी को।
अबे भिखारी, कम से कम पिज्जा खिला दिया होता। खैर जो भी बोलो, वड़ा पाव के सामने कोई भी नहीं टिक सकता। वाह यार।
अबे इसमें नजर मत डाल, मेरा ही है। अरे बाप रे दोस्तों टेबल गंदा कर दिया मैंने, अब क्या करूं, कोई देख तो नहीं रहा। चलो इज्जत बच गई। अब घर चलने का टाइम हो गया गाइस, लेट्स मूव। सो कुछ ऐसा था आज का दिन और कुछ इस तरह हमने अपनी बहन से बदला भी ले लिया। और आप सबसे इतना निवेदन रहेगा कि वीडियो देखते हो तो लाइक का बटन तो दबा दिया करो यार, इतना तो कर सकते हो हमारे लिए। दोस्तों एक टिप दूंगा, जब भी आप मार्केट से घर वापस लौटते हो ना तो अचानक से गेट कभी मत खोलना, पहले बेल दबा देने का। इससे क्या होगा ना, आपके गैर मौजूदगी में आपके घर के अंदर रहे भूत प्रेत इधर उधर भटकते होंगे, बेल बजते ही वो वापस पलंग के नीचे सोफा के नीचे घुस जाएंगे। सावधान रहे, सतर्क रहे।